सूरह रहमान सुनने से मार्फत मार्फत इलाही यही है, जैसे कल भी बात कर रहे थे कि एकदम तो हम उस तरह नेक नहीं हो जाते कि एकदम ही हम सिर्फ अल्लाह ही रह जाएं। मार्फत में अल्लाह की तरफ का सफ़र है ना कि जो तो जब कलंदर पाक हम मिले, उन्होंने जब ये दिया कि बेटा बाबा सूरह रहमान सुनना है, तो सूरह रहमान सुनने से अगली बातें जो थी कलंदर पाक रहमतुल्लाह अलैह की कि बेटा बाबा जो करता है अल्लाह करता है, जब चाहता है, जैसे चाहता है, जहाँ चाहता है, अल्लाह के सिवा कोई नहीं करता। तो ग्रेजुअली ग्रेजुअली वो जैसे मैंने एक किस्सा पहले भी सुनाया हुआ है कि औलाद के लिए मैं उनके पीछे पड़ी रहती थी कि एक दे दें, एक दे दें, तो बेटा बाबा अल्लाह जो करता है अल्लाह करता है। तो मैंने कहा तो ये फ़कीरों का क्या है, वो कहते हैं कि फ़कीर की दुआ से बदल जाती हैं तकदीरें, तो आप बदलें फिर मेरी तकदीर। तो उस पर उन्होंने ये बात सुनाई थी, यानी कि अल्लाह की हाकमियत इस हद तक उन्होंने उसकी करके स्टैंप करके बताई कि बेटा बाबा कि जब अल्लाह किसी की तकदीर बदलना चाहता है तो अपने दोस्त को उसके यहाँ भेजता है कि उसके लिए दुआ कर, और जाके उसका मुंह हिलाता है पौंप पौंप। अच्छा, I was really surprised, क्योंकि मेरा तो ये ख़्याल था कि हम जो दुआ करेंगे, हम जो ये पढ़ के करेंगे, हम जो फ़लाना करेंगे तो अल्लाह मियाँ करेगा ही करेगा। तो जो एक अल्लाह का दोस्त है वो आके मुझे क्या सबक दे रहे हैं कि यानी कि जो करना है अल्लाह ने करना है, कि मैं तो सिर्फ उसका, कहते थे his masters voice है। जब फिर उसके बाद एक तो ये चीज़ थी, दूसरा ये जब उन्होंने फरमाया ना कि पैगाम फैलाओ आगे, तो पैगाम फैलाने से ये एहसास हुआ कि जो पहले अंदर एक ख़्याल था ना कि शायद दुनिया की सबसे दुखी मैं ही हूँ, सबसे ज़्यादा ज़्यादतियाँ भी मेरे साथ हुई हैं, सबसे ज़्यादा जुल्म भी मेरे साथ हुए हैं। जब दुनिया को देखना देना शुरू किया और उनके साथ उनके सुनना शुरू किया तो पता चला कि अल्लाह की कितनी रहमत है मेरे पे। फिर अपनी सारी नेमतें नज़र आनी शुरू हो गईं और ये सारे जो जो नहीं था उसमें भी अपनी बेहतरी नज़र आई, और जो कुछ था उस पर शुक्र अल्लाह का बेइंतहा, जो कि आज भी अल्लाह का शुक्र रहता है। जब आगे चलते चलते मुझे ये भी ख़्याल आया कि जैसे कलंदर पाक फरमाते थे कि बेटा बाबा घर को जन्नत या जहन्नम घर की काकी बनाती है। अच्छा, पहले तो यही था कि वैसे घर की काकियाँ ज़्यादा तस्बीहात करती हैं, ज़्यादा नवाफिल पढ़ती हैं, और यही कॉन्सेप्ट था पहले कि इतनी इबादत करते हैं तो इसी से घर जन्नत बनता है। पता ये चला ये कॉन्सेप्ट भी सही नहीं है। जो उन्होंने फरमाया मार्फत, मार्फत से यही बात करें ना कि going into the diving into the depths of कि क्या है ये।
तो जिस तरह आपने जिस तरह हमें पढ़ाया, जिस तरह सबक पढ़ाया कि बेटा बाबा रब को राज़ी करने के लिए मर्द को सौ पापड़ बेलने पड़ते हैं, उसको अपने माँ बाप को राज़ी रखना पड़ता है, उसको अपने बीवी बच्चों के लिए हलाल की कमाई लानी पड़ती है, उसको बाहर के मामलात तय करने पड़ते हैं। लेकिन रब को राज़ी करने के लिए बेटा बाबा औरत को सिर्फ़ अपने खामद को खुश रखना होता है। तो पता ये चला कि बजाय इसके कि खामद को इग्नोर करके और मुसल्ले पे बैठ के लंबी लंबी तस्बीहात पढ़ के रब राज़ी नहीं होता। जो अल्लाह ताला ने हमारी ड्यूटीज़ दी हुई हैं, जो अल्लाह ताला ने हमें रोल अदा किया हुआ है, वो हमें हर हाल में फ़ुलफ़िल करना है, क्योंकि ये अल्लाह का हुक्म है, अल्लाह के अहकामात हैं। फिर इसी तरह जस्ट फॉर फ़न से आज भी यही बात है कि बैठ के काकियाँ अपने हस्बैंड्स के मुतल्लिक जस्ट फॉर फ़न से एक मजाक में बात कर लेंगी, वो ऐसा। अच्छा मुझे बड़ा जो शॉकिंग लगता है, वो कहता है, वो करता है, वो सुनता नहीं है, हम यहाँ भी बड़े शौक होते हैं। क्या you talking about your husband और are you talking about a servant you have at home? कि कई लोग तो सर्वेंट के साथ भी बड़े आप जनाब करके तमीज़ से बात करते, करना ऐसे ही चाहिए। तो ये भी पता चला कि ये जो जस्ट फॉर एंजॉयमेंट, अच्छा फिर तूने मेरे लिए किया क्या है, ये तो मैं पिछली दफ़ा भी ज़िक्र किया था कि मैंने आज तक नहीं सुना माजरत के साथ कि अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह ने मुझे बड़ा अच्छा खामद दिया, तुम्हारा बाप बहुत अच्छा, नेवर एवर। मैं कम अज़ कम मेरी पैंसठ साल की उम्र होगी, मैंने आज तक किसी औरत के मुंह से नहीं सुना। जबकि हमारा दीन क्या कह रहा है, हदीस मुबारक क्या है कि दोज़ख में औरतें तीन गुना ज़्यादा होंगी, क्योंकि वो खामदों की नाशुक्री और गीबत करती हैं। तो मुझे बताएं कि फिर मार्फत इलाही और क्या है? छोटी छोटी बातों से, वैसे तो छोटी बातें नहीं हैं, अल्लाह माफ़ कर दे। दोज़ख जो है वो, दोज़ख का अच्छा कॉन्सेप्ट भी क्या है हमारा, बेसिकली हम इतने वो होते हैं कि जब मरेंगे देखी जाएगी। दोज़ख is basically बेसकूनी है, एक आग है जिसमें हम जलते हैं। तो ये जो सड़न कुरन की आग है, जो नाशुक्री की आग है, ये जो डिसअपॉइंटमेंट्स की आग है कि ये नहीं करता, वो नहीं करता, ये नहीं दिया, वो नहीं दिया, मुझे टाइम नहीं दिया, अपनी माँ की सुनता है, फलाना करता है, हम एक एक आग में जल रहे होते हैं। तो दोज़ख की आग तो हम यहीं से कमाना शुरू हो जाते हैं। तो फिर मार्फत इलाही कहाँ गया? I guess के गेस नहीं, डेफिनेटली कलंदर पाक रहमतुल्लाह अलैह ने ज़िंदगी में आके बहुत क्लेरिफिकेशन की है, क्योंकि पहले मुझे भी बहुत शौक़ था, जैसे कि मोस्टली हमारे माशरे में ख़वातीन करती हैं कि बेइंतहा नवाफिल पढ़ने शौक़ होता है, तस्बीहात पढ़नी और इस तरह करना।
तो ये था कि ये चीज़ है, जबकि पता चला कि it is बहुत अच्छी चीज़ है, मैं ये नहीं कहती ज़रूर पढ़ें, नवाफिल भी पढ़ें सब, लेकिन पहले वो ड्यूटीज़ पूरी करें जो अल्लाह ताला ने एज़ अ बीवी, एज़ अ माँ, एज़ अ बेटी, एज़ अ बहन जो हमें एलोकेट की हुई हैं, उसके साथ साथ हमें ये सारा कुछ एक बैलेंस करके करना है। वरना फिर ये है कि जो ये बेसकूनी की आग है, ये दोज़ख, जन्नत और दोज़ख है क्या बेसिकली? जन्नत इज़ सुकून, टोटल सुकून है। जन्नत में जो हम सुनते हैं हर वो चीज़ है जिससे कि हमारे दिल को सुकून आता है, करार आता है कि इतना खूबसूरत होगा, इतना सुकून होगा, इतनी खूबसूरती होगी। और दोज़ख क्या है? आग होगी भड़कती हुई और हर वो चीज़ कि पीप पिलाई जाएगी, कांटे होंगे, हर वो चीज़ जिससे कि इंसान खौफज़दा होता है, तंग पड़ता है। तो जन्नत और जहन्नम तो हम यहीं से बनाते हैं। तो I guess step by step है कि हम मार्फत इलाही में these are the initial steps for us कि if we are able to fulfil this, if we are able to be careful about that कि नहीं यार मियाँ के ख़िलाफ़ बात नहीं करनी, नहीं यार मियाँ के ख़िलाफ़ क्या, मियाँ के माँ बाप की बेइज्जती नहीं करनी, उसके घर वालों को इग्नोर करो। कलंदर पाक को तो बड़ा अच्छा होता था, बेटा बाबा इग्नोर करो। उन्होंने ये भी नहीं कहा कि नहीं बेटा बाबा go out of your way और जो तुम्हें गालियाँ दे रहा है, तुमसे नफ़रत कर रहा है, तुम उसे जाकर गले लगाओ, मोहब्बत करो। ऑल्दो वो फरमाते थे प्यार करो, प्यार करो, प्यार से नफ़रत को ख़त्म कर दो, लेकिन वो ये भी कहते थे ह्यूमन एलिमेंट कि अगर प्यार नहीं कर सकते तो नफ़रत भी ना करो, क्योंकि बेसिकली नफ़रत में हम अपने आप को जलाते हैं, हमारे अंदर रिवेंज होता है, हमारे अंदर बेसुकूनी होती है, हम खुद ही अपने आप को खाना शुरू कर देते हैं। तो इसलिए अब जो बहुत हाई सतह है, जो कलंदर पाक की सतह है, जो सैयद बाबा जान की सतह है, नेचुरली वहाँ तक तो since I personally feel I am not entitled, तो मुझे वो जो छोटे छोटे स्टेप्स, इनिशियल स्टेप्स बताए गए हैं, जो गाइडेंस है मेरे लिहाज से, I guess we have to follow that. तो ग्रेजुअली ग्रेजुअली जहाँ तक हमारा नसीब होगा, हमारा सोना रब हमें लेता चला जाएगा।